बोलो श्री Prannath प्यारे की। तुम आए सब आइया, दुख गया सब दूर। कहे श्री महामती ए सुख क्यों कहूँ, जो उदया मूल अंकुर, जो उदया मूल अंकुर। विरह को प्रकाश, राग आसावरी। एह बात में तो कहूँ जो कहने की होए। Pranam Ji सुंदर साथ जी, प्राणाधार सुंदर साथ जी। कलश ग्रंथ का ये प्रकरण, प्रकरण का जो विषय है विरह को प्रकाश। विरह के विषय में प्रकाश किया गया है इस प्रकरण के माध्यम से। और पहली ही चौपाई में कह रही हैं कि यह बात मैं तो कहूँ जो कहने की होए। इसका अर्थ क्या है कि विरह के विषय में वर्णन तो तब किया जाए कि विरह अगर कथनी का विषय हो, विरह चर्चा का विषय होता, कहने का विषय होता, तो मैं उसके विषय में बता पाती। विरह कहने का विषय नहीं है। जिसको भी विरह होता है वह किसी को बताता नहीं फिरता है, ढिंढोरा नहीं पीटता है कि मुझे विरह हुआ है। दुख की अवस्था का वर्णन किया जा सकता है कि मैं दुखी हूँ, मुझे किसी कारण से दुख पहुंचा है या दुख हुआ है। लेकिन विरह की अवस्था उससे भी बहुत ऊपर की अवस्था है और बहुत ही गहरी अवस्था है। दुख तो विरह तक पहुंचने की एक सीढ़ी है, इसलिए दुख का भले ही वर्णन हो सकता है, विरह का वर्णन नहीं हो सकता। तभी इंद्रावती जी कहती हैं, यह बात मैं तो कहूँ जो कहने की होए। विरह कहते किसे हैं, इसके विषय में व्याख्या दी जा सकती है। जैसे वाणी की चौपाई का शाब्दिक अर्थ अगर हम लें तो कलश ग्रंथ के ही प्रकरण में कहा, विरहा गतरे जाने सोई, जो मिलके बिछुरी होए, ज्यो मीन बिछुरी जल थे, या गत जाने रे सोए। विरह जो शब्द है, दो शब्दों से मिलकर के बना है, एक है वी और दूसरा है रह। वी का अर्थ होता है बिना और रह मतलब रहना। तो विरह का तात्पर्य हुआ जिसके बिना रहा न जाए, अर्थात हमारी अवस्था ऐसी बन जाए कि जिसके प्रति मिलने की इच्छा है, जिससे मिलने की इच्छा है, अथवा जिससे जुदागी का, जिससे अलग होने का पता हमें चला है, तो उससे अलग अब एक पल के लिए भी न रहा जाए, उसको विरह कहते हैं। और जब एक पल के लिए भी हम अलग नहीं रह रहे हैं, नहीं रह पाते हैं, तो फिर विरह का वर्णन कौन कर सकता है, व्यक्त कौन कर सकता है, किसको कर सकता है? क्योंकि अगर किसी के प्रति विरह है, उसको मिलने के बाद, उससे मिलने के बाद तो वो विरह समाप्त हो गया, एक बार मिल लेने के बाद, तो उसको भी बताने की आवश्यकता नहीं है। और किसी तीसरे व्यक्ति को अगर हम बता रहे हैं कि मुझे विरह हुआ है, तो इसका मतलब ये है कि इसको एक उदाहरण से अगर हम समझ समझें तो ये बात और अधिक दिल में बैठ जाएगी कि इसी प्रकरण में आगे जा कर के सत्रहवीं चौपाई में एक उदाहरण दिया है कि पतंग कहे पतंग को, कहाँ रहा तू सोए, मैं देखा हूँ दीपक, चल देखा हूँ तोय। विरह का वर्णन करना या फिर मुझे विरह हुआ है ऐसा किसी तीसरे व्यक्ति को बताना ऐसा ही है जैसे कि एक पतंग दूसरे पतंग के पास जाकर के ये कहे कि मैंने दीपक देखा है और चल मैं तुझे भी दीपक के दर्शन कराता हूँ। वाणी कहती है, दीपक देख पीछा फिरे, साबित राखे अंग, आए देवे सुध और को, सो क्यों कहिए पतंग। अगर दीपक देख करके भी वह पतंग वापस आ रहा है और दूसरे दीप दूसरे पतंग को बता रहा है कि फलाने जगह पर दीपक प्रज्वलित हो रहा है, चल उसे बुझाने के लिए चलते हैं, तो उसको पतंग कैसे कहा जाए? क्योंकि पतंग का तो लक्षण ही यही है कि पतंग कहिए तिनको जो दीपक देख झपाए। दीपक देखते ही वो उसको बुझाने के लिए, क्योंकि उसका सुहाग अंधेरा है, तो उसको बुझाने के लिए जो अपना सर्वस्व समर्पित कर दे उसको पतंग कहा जाता है। कोई दूसरा कीड़ा हो, कोई दूसरा कीट हो, दूसरा प्राणी हो, वह तो जा सकता है बताने के लिए कि पतंग उस जगह पर दीपक जल रहा है और तेरा सुहाग नष्ट हो रहा है, ऐसा तो हो सकता है। लेकिन पतंग स्वयं दूसरे पतंग के पास जाकर के दीपक के विषय में वर्णन नहीं कर सकता है। उसी तरह से विरह की अवस्था में पहुंच जाने के बाद उस विरह का वर्णन नहीं हो सकता है। इसीलिए इंद्रावती जी कह रही, ये बात मैं तो कहूँ जो कहने की हो, ये कहने का विषय नहीं है। विरह के विषय में कोई अपना अनुभव व्यक्त कर सकता है। विरह होने के बाद वह लक्ष्य हमने प्राप्त कर लिया और लक्ष्य की प्राप्ति के पश्चात हम दूसरे ब्रह्म सृष्टियों को, दूसरे सुंदर साथ को प्रबोधित करने के लिए, उन्हें जगाने के लिए, उन्हें प्रेरित करने के लिए तो हम अपना अनुभव कह सकते हैं कि अगर आप ऐसा ऐसा करेंगे, इस तरह की रहनी लाएंगे तो आपको सहायक होगा ये, तो वो रहनी आपको लक्ष्य प्राप्ति में सहायता प्रदान करेगी। लेकिन जिस समय में हम विरह में डूबे हुए हैं, विरह की अवस्था में हैं, तो उस समय हमसे किसी भी चीज़ का वर्णन नहीं हो सकता है। तभी इंद्रावती जी कह रहे हैं आगे कि पर एक हस में रीझ के दया करी अति मोय। राजी ने बहुत ही दया की, मेहर की और मेहर करके इंद्रावती जी को उन्होंने दर्शन दिया, उनके हृदय धाम में आकर के विराजमान हो गए। जैसे कि इंद्रावती जी अगली चौपाई में कहती हैं, सुनियो बानी सुहागनी दीदार दिया पीयू जब, अंदर पर्दा उड़ गया हुआ उजाला सब। जो माया का पर्दा राज्य और ब्रह्मात्मा के बीच में पड़ा हुआ था वो पर्दा समाप्त हो गया और राज्य ने दर्शन दिया। दर्शन देने के बाद अब ये, ये जो मेहर राज्य ने की है उसके बाद ही विरह की अवस्था का कुछ वर्णन इंद्रावती जी कर रही हैं। लेकिन केवल वर्णन करने से हमारे अंदर वो अवस्था नहीं आ सकती है, न वर्णन करने वाले के अंदर आ सकती है, न सुनने वाले के अंदर आ सकती है। कोई विरह के विषय में घंटों व्याख्यान दे सकता है, कोई उन व्याख्यानों को सुनता है, कोई विरह के प्रकरणों का गायन करता है, लेकिन केवल इससे विरह नहीं आता है।
विरह के विषय में तो वही जान सकता है, अर्थात विरह का अनुभव वही प्राप्त कर सकता है। जैसे कि इंद्रावती जी ने कहा, ज्यों मीन बिछुड़ी जल थे या गत जाने रसोई। जैसे मछली को पानी से बाहर निकाल दिया जाए तो पानी से बाहर निकालने के बाद और कितने भी तरह के लिक्विड हों, दूध में डालें तब भी वो तड़पेगी, तो उसको पानी ही चाहिए, वापस उसको पानी में ही डालना पड़ेगा। पानी से बाहर निकालने के बाद में मछली के अंदर पानी के लिए जो तड़प होती है, अगर वैसी ही तड़प हमें राज्य के प्रति आए तो हम कह सकते हैं कि हाँ विरह ये है। लेकिन दूसरे को नहीं बता सकते कि इसको विरह कहते हैं, क्योंकि जब आप तड़प रहे हैं किसी चीज़ के लिए तो उस समय में आप वर्णन कैसे कर सकते हैं। लेकिन आज ब्रह्म सृष्टि कहलाने वाले हम सब सुंदर साथ की स्थिति उस मछली की तरह न होकर के मेढक की तरह है। मेढक की तरह क्यों? सुनने में अचंभा लग सकता है, लेकिन आप सब जानते हैं कि मेढक तो पानी में भी रह सकता है और जमीन में भी रह सकता है। हम सब सुंदर साथ की स्थिति ऐसी है कि अगर राज्य नहीं मिले अथवा उनकी प्राप्ति न हुई, उनका दर्शन नहीं हुआ, फिर भी माया में हमारा गुजारा चल ही रहा है। जैसे मेढक पानी के बिना भी रह लेता है, जमीन में भी रह लेता है, तो उसको विरह नहीं कहते। ब्रह्म सृष्टि कहलाने वाले सुंदर साथ की स्थिति भी वैसी ही है। जब हम चर्चा सुनते हैं तो कुछ समय के लिए दिल में को, कोई बात चुभ जाती है तो आंखों से आंसू भी निकल आते हैं। सबके नहीं निकलते, लेकिन फिर भी कुछ सुंदर साथ के आंखों से आंसू भी निकल जाते हैं। तो ऐसा लगता है कि हाँ, हम राज्य के बिना रह नहीं सकते। लेकिन जैसे ही चर्चा खत्म हुई, फिर वही ढाक के तीन पात। जैसे बीतक में हमने सुना लालदास जी और गोवर्धन दास जी के प्रसंग में कि हमारा इन चटाई पर मन रहत कछु और, यहाँ सेती उठ जात है तब चहन न रहे ठौर। जब श्री जी के सामने बैठ करके चर्चा सुन रहे हैं तब लगता है कि हाँ, राज्य के बिना सब कुछ माया है, मिथ्या है। लेकिन जैसे ही चर्चा समाप्त हुई, उस चटाई से, उस जगह से उठ गए, उसके बाद में फिर माया ही सब कुछ है, फिर राज्य की याद नहीं आती। तो हमारी स्थिति मछली की जैसी नहीं है, हमारी स्थिति मेढक की जैसी है। वो पानी में भी रह सकता है, वो जमीन में भी रह सकता है। अगर उसको पानी से बाहर नि-, निकाल दिया जाए तो क्या असर पड़ेगा?
उसको कोई फर्क नहीं पड़ता, वो अपनी दुनिया में मस्त है, वो अपनी काम में मस्त है। वैसे ही राज्य मिले या ना मिले, कहने को तो हम चाहे बनावटी रूप में कह लें, चाहे एक दूसरे की देखा देखी या फिर परिवार परिवार के पारिवारिक संस्कारों के कारण हम राज्य का नाम भी लेते हैं। एक औपचारिकता पूरा करने के लिए हम वाणी भी पढ़ लेते हैं, थोड़ी देर के लिए आंख बंद करके ध्यान भी कर लेते हैं, ताकि हमारे जो जिनको हम गुरु कहते हैं अथवा Satguru कहते हैं, वो अगर किसी समय पूछ लें किसी भी रूप में कि हाँ आप ध्यान करते हैं कि नहीं, तो हम कह सके कि हाँ जी हम ध्यान तो करते हैं। तो ऐसा उत्तर देने के लिए, औपचारिकता पूरी करने के लिए तो हम सब कर ही रहे हैं, लेकिन इससे लक्ष्य की प्राप्ति नहीं होती है। जैसे स्कूल में पढ़ने वाले जितने भी विद्यार्थी हैं, सभी विद्यार्थी पढ़ाई करते हैं। एक टीचर सभी विद्यार्थियों को पढ़ाता है, लेकिन एक ही स्कूल में पढ़ने वाले सभी विद्यार्थी एक जैसे नहीं हो सकते। सभी लोग कहेंगे कि हाँ पढ़ तो रहे हैं, हम परीक्षा भी दे रहे हैं, लेकिन जो अपना शत प्रतिशत देगा उस विषय के लिए, जैसे मैथ पढ़ने वाले, गणित पढ़ने वाले सभी लोग रामानुजन नहीं बन सकते, सभी लोग गणितज्ञ नहीं बन सकते। साइंस पढ़ने वाले सभी विद्यार्थी साइंटिस्ट नहीं बन सकते, उसके लिए तो दिन रात एक करना पड़ता है। अगर कोई व्यक्ति गणितज्ञ बनना चाहता है तो पूरा दिमाग उनका पूरा का पूरा फोकस, कंसंट्रेशन उसी एक विषय में होना चाहिए। उसी तरह से वाणी पढ़ने वालों की अथवा राज्य राज्य कहने वालों की, तारतम्य याद करने वालों की संख्या तो लाखों में है, तीस लाख चालीस लाख की संख्या होगी, लेकिन उनमें से विरह का अनुभव किस किस ने किया है? केवल शक्कर कहने से, गुड़ कहने से जिस प्रकार मुख मीठा नहीं हो सकता, वैसे ही विरह की कथा कहने से, विरह की चर्चा कर लेने से किसी के अंदर विरह का वह अनुभव नहीं आ सकता, और जिसके अंदर वह अनुभव आता है फिर वो कथा नहीं कह सकता। हम विरह की व्याख्या में घंटों बिता सकते हैं, सैकड़ों उदाहरण दे सकते हैं। हम मीराबाई का उदाहरण दे सकते हैं कि उन्होंने कृष्ण के प्रति विरह किया था। हम सूरदास का, रसखान का उदाहरण दे सकते हैं। और हम अपने समाज में देखें तो हम स्वयं श्री इंद्रावती जी का उदाहरण दे सकते हैं। उनके अलावा भी अलग-अलग समय में छठे दिन की लीला में भी भिन्न-भिन्न परमहंसों की लीला हुई है, उन सभी परमहंसों की लीलाओं का उदाहरण दे सकते हैं।
चौपाई का शाब्दिक अर्थ बता सकते हैं, विरह से संबंधित दर्जनों चौपाइयाँ हम सुना सकते हैं। अभी भी हम सुना ही रहे हैं, अभी भी हम सुन ही रहे हैं, लेकिन उस विरह का अनुभव न सुनाने वाले को है न सुनने वाले को है। इसीलिए इंद्रावती जी इस प्रकरण में कह रही हैं कि ये जो विषय है वैसे कहने का नहीं है। मैं भी यहाँ पर आप सबके सामने विरह किसको कहते हैं ये बताने के लिए उपस्थित नहीं हुआ हूँ। विरह का अनुभव कैसे किया जा सकता है और उसके अनुभव के लिए, विरह का वो स्वाद चखने के लिए हमें प्रयास करना चाहिए, हमें उस दिशा में आगे बढ़ना चाहिए। मेरे कहने का आशा यह है। अब विरह तो तब आए कि जब हमें उसकी कमी महसूस हो। जैसे कहते हैं ना, वाणी की चौपाई साफ स्पष्ट तौर पर कहती है कि दुख थे विरहा उपजे, विरहे प्रेम इश्क, इश्क प्रेम जब आया तो नहचे मिल लिया। मतलब क्या है कि दुख से विरह की उत्पत्ति होती है, विरह की प्राप्ति होती है, विरह से प्रेम इश्क और प्रगाढ़ होता है। ऐसा नहीं कि पहले प्रेम नहीं होता हृदय में, जिसके लिए प्रेम ही नहीं है उसके लिए उसके बिछुड़ने का क्या दुख भला, जिसके लिए प्रेम ही नहीं है उससे बिछुड़ने का विरह क्या। प्रेम पहले से होता है, लेकिन प्रेम का अंकुर होता है उसमें। लेकिन जैसे जैसे दुख और विरह, विरह की अश्रुधारा रूपी जल जब उस विरह के, उस प्रेम के अंकुर पर पड़ता है तो वो फिर वृक्ष बन करके दीदार रूपी फल में फलीभूत होता है। लेकिन वो दुख कब हो? जैसे मछली का उदाहरण दिया, एक उदाहरण में कई बार दे चुका हूँ, शायद आपने सुना भी होगा इससे पहले भी, कि मछली को तो पानी से बाहर निकाले जाने में पानी के प्रति तड़प होती है। वैसे ही विरह का मतलब क्या है? सीधी साधी, आप सब सुंदर साथ की ही भाषा में अगर कहें तो हम वैसे राज्य के, राज्य को Prannath शब्द से संबोधित करते हैं कि राज्य हमारे प्राण के नाथ हैं। तो एक लौकिक उदाहरण लिया जाए, मछली की तरह ही मनुष्य का उदाहरण लिया जाए, मनुष्य को पानी में डुबो दिया जाए और उसकी सांस की जो लिमिट है, सांस रोकने की जो क्षमता है 45 सेकंड अथवा 1 मिनट की, उस क्षमता के बाद भी अगर उसको पानी में डुबोया जाए, अब ऐसा लगे कि 2 सेकंड के अंदर भी, अगर 2 सेकंड, सेकंड के अंदर मैं बाहर नहीं आ पाया तो मैं मर जाऊंगा।
और उस समय उसको श्वासों के लिए जो तड़प होती है कि मुझे सांस लेना है, अंदर जो छटपटाहट होती है, अगर कोई व्यक्ति ज़बरदस्ती किसी को पानी के अंदर डुबोता है तो उस डूबे हुए व्यक्ति के अंदर बाहर निकलने के लिए जिस समय तड़प होती है उस समय वो और किसी को याद नहीं करता है। उसके सगे संबंधी, उसके पास धन है, संपदा है, सब कुछ है, या यूं कह लीजिए कि उसकी जान पर जब बन आई है तो वो यहाँ तक कह देगा कि मेरे पास जितना दौलत है, जित, जितनी दौलत है, जितनी शोहरत है, सब ले लो, लेकिन मुझे जिंदा कर दो। आज का अगर उदाहरण देखें, कितना सत्य है इसको तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन एक फ़ोटो आजकल वायरल हो रहा है, बताया जा रहा है कि वो इटली शहर का फ़ोटो है कि इटली में लोगों ने अपने अपने जो, अपने पास जो पैसे थे, नोट्स उन्होंने सड़क पर फेंक रखे हैं कि हमारे पास जो धन है वो ले लो लेकिन हमें बचाओ। आज के परिप्रेक्ष्य में भी अगर हम देखें, जो बीमारी फैल रही है, किसी को अगर ये बीमारी लग जाए और बहुत अधिक अमीर हो तो वो क्या कहेगा कि मेरे पास जितना धन है, जितनी संपत्ति है, सब ले लो लेकिन मुझे बचा लो। अर्थ क्या है, कहने का तात्पर्य क्या है कि सबसे अधिक प्रेम वो स्वयं के प्राण से करता है, स्वयं के जान से करता है। पानी में डूबे हुए व्यक्ति के लिए ऑक्सीजन की जितनी कीमत होती है, ऑक्सीजन के लिए जितनी तड़प होती है, उतनी ही तड़प अगर हमारे अंदर राज्य के लिए आए तो वो अवस्था होती है विरह की, क्योंकि उस समय हमें प्राणवायु के अलावा, ऑक्सीजन के अलावा और कुछ भी नहीं सूझता है। वैसे ही जैसी जैसी आवश्यकता प्राणवायु की है, वैसी ही आवश्यकता अगर हमें Prannath की महसूस होने लग जाए, क्योंकि कहने को तो Prannath है, Prannath का मतलब क्या है? प्राण का आधार, जीवन का आधार, लेकिन हमारे प्राण का आधार तो कुछ और ही है। मान लीजिए कि मछली को तो पानी से बाहर निकाल दिया गया, आपको पानी नहीं मिला। दुख और विरह का मैं अंतर समझा रहा हूँ। आपको एक दिन पीने के लिए पानी नहीं मिला तो आपको दुख होगा, लेकिन अगर पानी की जगह पर कुछ और मिल जाए तो, कोई भी लिक्विड मिल जाए हम काम चला लेते हैं, हमें दूध मिल जाए तो हम उससे भी काम चला लेते हैं, हमें जूस मिल जाए हम उससे भी काम चला लेते हैं। तो राज्य को समझ लीजिए कि वो उनकी अवस्था पानी वाली है और माया हमारे लिए दूसरे संसाधनों का काम कर रही है, दूसरा लिक्विड दे रही है। जैसे मैंने मेढक का उदाहरण दिया था, पानी में गुजारा ना सही तो ज़मीन में कर लेंगे। आज हमारी स्थिति ऐसी है कि राज्य ना मिले तो भी कोई बात नहीं, माया में तो हमारा गुजारा चल ही रहा है। राज्य की आवश्यकता हमारे दिल में या हमारे लिए कितनी है, उतनी ही आवश्यकता जितनी की जूस बनाने के लिए पानी की होती है। राज्य को हम तब याद करते हैं जब संसार में किसी तरह का कष्ट आ रहा होता है। और पिछली चर्चा में भी मैं ये बात कह चुका हूँ, आज हम बात तो विरह की कर रहे हैं, बात दुख की कर रहे हैं। मुख से कहते हैं कि दुख थे विरह उपजे विरहे प्रेम इश्क, लेकिन अगर हम वास्तव में ही राज्य को पाना चाहते तो दुख के आते ही, जैसे ही दुख की प्राप्ति हो, हम उससे पल्ला क्यों छुड़ाते। जब इंद्रावती जी कहती हैं कि दुख रे प्यारो मेरे प्राण को, सो मैं छोड़ियो क्यों कर जाए, जो मैं लियो है बुला। इंद्रावती जी तो दुख को बुलाती हैं, और हम क्या करते हैं कि हम जैसे ही दुख आए विरह के प्रकरणों का पाठ करते हैं। किसके प्रकरणों का? सुनने में भी मतलब एक हास्य, हास्य, हास्यास्पद बात लगती है कि ब्रह्म सृष्टि विरह जो है अथवा दुख जो है वो ब्रह्म सृष्टि का आहार है, ऐसा वाणी कहती है। हम अपने आप को ब्रह्म सृष्टि कहते हैं, लेकिन जैसे दुख की अवस्था आती है और जैसे ऐसा लगता है कि हाँ अब ब्रह्म, ब्रह्म सृष्टि कहलाने वाले सुंदर साथ माया से दुखी होकर के राज्य की तरफ मुड़ सकते हैं। अब ऐसी परिस्थिति अगर बन भी जाती है किसी कारणवश, तब भी हम राज्य से प्रार्थना करते हैं कि राज्य हमसे ये दुख दूर कीजिए। दुख दूर करने का मतलब, विरह दूर करने का मतलब ये है कि हम परोक्ष रूप में इनडायरेक्टली ये कह रहे हैं कि राज्य हमें आपकी आवश्यकता नहीं है, क्योंकि दुख आएगा तो दुख बना रहा तो विरह आएगा हृदय में, विरह आया तो राज्य की प्राप्ति होगी। इसका मतलब यह है कि अगर हम दुख को हटा रहे हैं तो राज्य को हटा रहे हैं। वाणी की चौपाई, ये, ये चौपाई शायद सबको याद होगी कि दुख की प्यारी प्यारी पीयू की, दुख जिसको प्रिय है राज्य उसको प्रेम करते हैं। दुख से जिसको प्रेम है, विरह से जिसको प्रेम है, वो राज्य की प्यारी है। इसका मतलब क्या है कि अगर हम दुख से घृणा कर रहे हैं, दुख से नफरत कर रहे हैं, दुख से हटा रहे हैं, इसका मतलब ये है कि हमें राज्य से ही प्रेम नहीं है। अगर राज्य से प्रेम होता तो हम फिर विरह के प्रकरण का, मेहर सागर का जो पाठ करते हैं वो दुख समाप्त करने के लिए नहीं करते। अगर विरह के प्रकरणों का पाठ भी करते, विरह के प्रकरणों को पढ़ते, तब भी उसका भाव समझ करके विरह और तड़प और उस आग को और अधिक बढ़ाने के लिए करते कि राज्य जल्दी से जल्दी हमें मिल जाए। लेकिन अभी तो हमें माया के और सुख लेने हैं, अभी हमें माया का संसार और देखना है। जब हम बीतक की चर्चा करते हैं तो एक प्रसंग आता है बीतक में, दिल्ली का प्रसंग है। पांच दरबारियों के पास रुक्का पहुंचाया जाता है, औरंगजेब के पांच दरबारियों के पास, उनमें कयामत के निशान के विषय में लिखा होता है।
कांजी भाई अलग अलग घरों में जाते हैं अलग अलग दिन में, और वहाँ पर औरंगजेब का जो एक दरबारी होता है, उनको जब कांजी भाई कहते हैं कि मैं तो तुम पर शादी के वचन लेकर के आया हूँ, शादी के वचन का मतलब खुशखबरी लेकर के आया हूँ, गुड न्यूज़ लेकर के आया हूँ। अब वो खुशखबरी क्या थी कि कयामत का समय आ चुका है, कायमी का अखंड होने का समय आ चुका है। अब कयामत का जब अर्थ उन्होंने नहीं समझा तो उस दरबारी ने क्या जवाब दिया कि अभी तो हमारे अंदर संसार की जो ख्वाहिश है वो पूरी ही नहीं हुई है, अभी मेरे बाल बच्चे नहीं हुए हैं, अभी तो मेरी शादी भी नहीं हुई है, लौकिक शादी भी नहीं हुई है, तुम आध्यात्मिक शादी की खुशखबरी की बात कर रहे हो। तो इस तरह का वो जवाब दे देता है। जब हम ये प्रसंग सुनते हैं तो हमें हंसी आती है, हम हंसते हैं कि अरे बेचारे ने पहचान नहीं की राज्य की, बेचारे ने राज्य के संदेश को ठुकरा दिया। हमने संदेश को तो नहीं ठुकराया, पढ़ लिया उसको, हमने समझ भी लिया, लेकिन काम तो हमने भी वही किया। उसके अंदर भी संसार की इच्छा थी, हमारे अंदर भी वैसा ही है। हमें जैसे उसको लगता था कि कायमी हो जाएगी, महाप्रलय हो जाएगा अगर, तो फिर हमारी लौकिक इच्छा धरी की धरी रह जाएगी, इच्छा पूरी नहीं होगी। इसलिए वो चाहता है कि वो महाप्रलय ना हो, कयामत ना हो। उसी तरह से हम भी ये चाहते हैं कि ये जो दुख है, अगर दुख आएगा तो विरह से होते हुए हम राज्य तक पहुंचेंगे, राज्य हमारे हृदय में विराजमान हो जाएंगे, तो हमारी लौकिक इच्छा पूरी नहीं होगी। इसलिए जैसे कि बीतक में कहा, एक और प्रसंग बीतक का ले लेते हैं कि दो मोमिन आपस में, दो ब्रह्म सृष्टि सुंदर साथ आपस में बात कर रहे होते हैं कि खुदा मोमिनों की संसारिक इच्छा को पूरा नहीं करता है। इस विषय को लेकर के एक मुसलमान से उनका विवाद हो जाता है, झगड़ा हो जाता है। ये प्रसंग बीतक में सबने सुना हुआ है और सबको पता है ये कि राज्य ब्रह्म सृष्टियों की लौकिक इच्छा पूरी नहीं करते, माया जनित हो तो। अगर किसी ब्रह्म सृष्टि की सांसारिक इच्छा पूरी हो रही है, मतलब संसार लौकिक किसी प्रकार की मेहर हो रही है, तो उसके पीछे भी कोई बातिनी कारण होता है। लौकिक सुख देने के लिए उसके ऊपर भौतिक संसाधनों की कृपा नहीं होती है। लेकिन हम मेहर सागर का पाठ करते हैं या मेहर जब मांगते हैं तो भौतिक चीज़ें ही मांगते हैं, लेकिन जब हम बीतक के इन प्रसंगों को सुनते हैं तो हमें उन लोगों पर तरस आता है जबकि हमारी और उनकी रहनी में कोई भी फर्क नहीं है। सुंदर साथ के साथ तो तुलना एक दूर की बात है, उस औरंगजेब के दरबारी ने जैसा काम किया हम भी बिल्कुल वैसा ही कर रहे हैं। हम चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी ये दुख हमसे समाप्त हो जाए। हम सब चाहते हैं, आज जैसे अवसर मिला है सबको घर में बैठने का, कोई नहीं चाहता।
सब लोग ये चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी ये जो बीमारी है, ये जो महामारी है वो समाप्त हो जाए, उसके बाद हम वापस माया के काम में लग जाएं। आज अंतर्मुखी होने का जो अवसर प्राप्त हुआ है हमें, अंतर्मुखी होने का समय मौका मिला है हमें, लेकिन हम और ज़्यादा बहिर्मुखी हो रहे हैं। और जब हमें नहीं मिल रहा था तब हमारे पास बहाना था, अब तो बहाना भी नहीं है। तो सुंदर साथ ये समझने वाली बात है कि अगर हम वास्तव में चाहते हैं कि हमारे अंदर वो विरह आए, हमें वास्तव में हम राज्य को चाहते हैं, तो ज़बरदस्ती तो किसी के साथ भी नहीं की जा सकती है कि नहीं तुम्हारे अंदर विरह क्यों नहीं आता है, क्योंकि जो ऐसा कह, कह, कह रहा है वास्तव में उसके अंदर भी विरह नहीं है, क्योंकि जो स्वयं विरह में डूबा है वैसे वो किसी दूस-, दूसरे अथवा तीसरे व्यक्ति को नहीं कह सकता है। लेकिन एक जब सामूहिक रूप में बात की जाती है, सभी सुंदर साथ जब बात करते हैं कि हमें, जैसे इंद्रावती जी कहती हैं, आप कहियो अपने साथ को जो तुझे खुले वचन, तो उस चौपाई के हिसाब से जो हमें समझ में आ रही है बात कि अगर ऐसा हो तो हम लक्ष्य प्राप्ति की तरफ बढ़ सकते हैं, और अगर ऐसा नहीं होता है तो हम लक्ष्य से भटक सकते हैं। ये बात समझ करके मैं आप लोगों से ये अर्जी प्रार्थना विनती कर रहा हूँ कि विरह के प्रकरणों को, मेहर सागर को हम केवल पाठ तक और फिर भौतिक लौकिक कामना के पूरा होने तक सीमित ना रखें। विरह में अगर वास्तव में डूबना चाहते हैं तो हम ये याद रखें कि विरह का केवल गायन करने से विरह नहीं आ सकता। विरह का गायन अथवा विरह के प्रकरणों का गायन सुनना बुरा नहीं है। जैसे हम लौकिक अगर गाना सुनते हैं, संसारिक फिल्मी गाने सुनते हैं, तो उससे अच्छा तो हम वाणी के गायन सुन लें। अगर गाना गलत होता तो विरह का जो प्र-, प्रकाश है ये भी राग आसावरी में दिया है। राग तो गाने के लिए ही होता है। जो विरह के छह प्रकरण है, राग सिंधुड़ा लिखा है उनमें, तो रागों में ही ये वाणी अवतरित हुई है, गायन के लिए है, लेकिन सिर्फ गायन के लिए नहीं है। परमहंस महाराज श्री मंगलदास जी कहा करते थे, उन्होंने मंगल सूक्ति में भी ये बात कही है कि विरह गाने बजाने का विषय नहीं है, लेकिन हम क्या करते हैं, उन्होंने ही मंगल सूक्ति में कहा कि विरह गाने बजाने का विषय नहीं है, लेकिन तुम तो दिन रैन जात रोए रोए जी कह करके गाते बजाते हो। जो व्यक्ति रो रहा होता है, दिन रात रो रहा होता है, वो गा नहीं पाता है। हाँ, उन चौपाइयों को गाने से अगर किसी भी दिन हमारे दिल में वो बात चुभ जाती है, जैसे आज हमें जो कुछ बातें नहीं समझ में आ रही है, उसी तरह से गाते गाते भी उसका भाव अगर हमारे दिल में आ गया और एक पल के लिए भी वो अवस्था बन गई, तो वो गाना सार्थक होगा। लेकिन सिर्फ गाना उसका कोई महत्व नहीं है, क्योंकि केवल विरह के प्रकरणों का गायन करने से अथवा पाठ करने से विरह नहीं आ सकता है। जैसे कि मैं बार बार कहता हूँ, शक्कर शक्कर कहने मात्र से मुख मीठा नहीं होता है। और इसीलिए इंद्रावती जी ने इस प्रकरण में पहली पहली चौपाई में जो कह दिया कि ये बात मैं तो कहूँ जो कहने की होए, ये कहने की बात नहीं होती है, ये अनुभव की बात होती है। तो सभी सुंदर साथ इन सब बातों का ध्यान रखते हुए कलश के इस प्रकरण को पढ़ें। ये प्रकरण संख्या नौ है जो सुंदर साथ घर में बैठ कर के वाणी पढ़ रहे हैं। और इससे पहले पांचवें छठे प्रकरण में भी विरह के विषय में बताया कि विरह गतरे जाने सोई, विरह की अवस्था को वही जान सकता है। तो टीका में हम इन चौपाइयों को पढ़ें, इन चौपाइयों के अर्थों को पढ़ें और फिर जो जो भी साधक हैं राज्य की प्राप्ति में, जो जो भी साधक हैं हमारे, उनसे हम दूर ना हो। हम अभी क्या कर रहे हैं वर्तमान में, हम सब सुंदर साथ की रहनी ऐसी है कि जो जो भी चीज़ें हमें राज्य के नज़दीक ले जाने वाली है, हम उससे जाने अनजाने में दूर हो रहे हैं। और अनजाने में तो मैं नहीं कहूँगा, सब लोग जानबूझ करके दूर हो रहे हैं, क्योंकि इतना अज्ञानी कोई नहीं है। सबको ये पता है, सब ये जानते हैं, दुख थे विरह उपजे विरह प्रेम, इसकी ये चौपाई सबको याद है। और बचपन में मैं जब बहुत छोटा था एक भजन सुना करता था, शायद वाणी में तो वो चौपाई नहीं होगी, मैंने, मुझे अब तक मिली नहीं वो चौपाई, हो भी सकती है, हो सकता है मैंने नहीं पढ़ा हो, लेकिन उसमें, उस भजन में एक पंक्ति आती थी कि दुख से पीयू जी मिलसी सुखे न मिलिया कोई, अपने पीयू का मिलना सो दुख से ही होए। तो ये भजन में एक ये चौपाई शायद वाणी से ही जुड़ी जुड़ी भी हो सकती है, लेकिन ये चौपाई शायद हमारे समाज में, सुंदर साथ के समाज में सबके मुख में है, अर्थात सबको याद है। लेकिन हमने इन चीज़ों को सिर्फ गायन का और फिर वो दुख को भगाने का एक साधन ही बना रखा है। तो इसीलिए इन सब बातों का अगर हम ध्यान रखेंगे, ऐसी अगर रहनी को अगर हम अपनाएंगे तो हमें राज्य की प्राप्ति हो सकती है, तो हम अपने अध्यात्म के लक्ष्य तक पहुंच सकते हैं। लेकिन वो ये बात सिर्फ उन पे लागू होती है जो वास्तव में सच्चे दिल से चाहते हैं, जो वास्तव में सच्चे दिल से राज्य से प्रेम करते हैं, स्वयं को ब्रह्म सृष्टि मानते हैं। बाकी अगर किसी को संसारिक इच्छा ही, संसारिक सुख ही भोगना हो, तब भी इंद्रावती जी ने उनके लिए भी रास्ता खुला ही छोड़ा है। इंद्रावती जी ने कहा कि जबरदस्ती किसी के साथ नहीं है। माथे लेसे तेने कहूँ छूँ, बीजा मा करजो दुख, तमे तमारी माया माहे सहजे भोगवजो सुख। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। Pranam Ji.